स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में आज में बना रही हूं बादाम मिल्क शेक जो बनाने में बहुत आसान है और पीने में बहुत टेस्टी बादाम मिलक शेक बच्चों को बहुत अच्छा लगता है और बनाने में आसान है तो आईए बनाते हैं बादाम मिलक शेक बनाने के लिए मैंने 8-10 बादाम लिए हैं इसे मैंने राद भर भिगो दिया था आदा बाउ लिए चीनी कस्टर्ड पाउडर आदा लिटर दूद्ध थोड़े ड्राइफ रूर्स लिए हैं मैंने बादाम, पिस्ता और काजू लिया है इनको मैंने बारिक बारिक काट लिया है बादाम मिलक शेक बनाने के लिए सबसे पहले बादाम को छिल लेते हैं इसका जो बाहरी छिलका है इसे हम उतार लेंगे मैंने बादाम राद भर भीगो हैं आप चाहें तो कम से घम इसे 5-6 घंटे जरूर भीगाएं तब ही हमारा बादाम मिलक शेक अच्छा बनेगा इसका मैंने बाहरी छिलका उतार लिया है आप देखें बादाम हमारे छिल चुके हैं इसका कवर है इसको भी आप फैंके मड़स्विन में इसको आप गंबलो में डाल दीजिए आपके प्लांट्स भी अच्छे हो जाएंगे अब आदाम को मिक्सी में डाल का इसका दर दर आपेस से बना लेंगे एक कड़ाई मैंने गैस पे रख ली है इसमें डाल देंगे दूद्ध दूद्ध हमने नॉर्मली जो घर पे दूद्ध आता है वही यूज किया है एक से दो चम्मच हम बॉल में डालते हैं कस्टर पाउडर का इसका घूल बना लेंगे बहुत जादा गरम दूद्ध न डालें और एक दम थंड़ा दूद्ध भी न डालें क्रस्टर पाउडर बनाने के लिए गुन गुना दूद का यूज करें अब थोड़ा दूद जो अपने बादाम छिल कर रखे थे उसमें डाल देंगे दूद और बादाम को डाल कर दूद और बादाम को मिक्सी में डाल कर इसका दरदरा पेस बनाने है एक दम बारीक नहीं बनाने है थोड़ा इसको मुटा दरदरा रखेंगे अब हमारा दूद भी गरम होने लगा है और इसमें मिला देंगे कस्टरड पाउडर का घोल मैंने वनिला कस्टर पाउडर लिया है आप चाहें तो कोई भी कस्टर पाउडर यूज कर सकते हैं अब थोड़ा थोड़ा करते वे सारा कस्टाड पाउडर का खुल मैंने दूद में मिला दिया है साथ में मिला दूँगे आदा बॉल चीनी, मिठा आप अपने स्वाद के अनुसार रखे अब इन सब चीजों को अच्छे से पकने देंगे क्योंकि कस्टाड पाउडर है इसको अच्छे से पकाना बहुत जरूरी है अदर्वाइस इसमें से कच्छे पन की स्मेल आएगी और हमारा बादम मिल्क से कटेस्ट खराब हो जाएगा अब जो मैंने बादम पीशके रखे थे दर दरे वह भी इसमें मिला दिये हैं और फिर से एक बार इसको अच्छे से अच्छे पकने देंगे अब आप मिला लेते हैं ड्राइफ रूट्स अभी मैंने आधे ड्राइफ रूट्स इसमें डाले हैं और आधे ड्राइफ रूट्स उपर सम गार्निश के लिए रखेंगे अब ये चीजे हमारे बहुत अचीजे मिक्स हो चुकी हैं मैंने मीठा टेस्ट किया तो मुझे थोड़ा मीठा कम लग रहा है तो इसमें दो चमच चीनी मैंने और मिला दी है क्योंकि ठंडी चीजें जो फ्रीज में रखे होती है जैसा आइस क्रीम है और बादम मिलके से यह ठंडा ठंडा और मीठा मीठा ज्यादा स्वाधिस्त लगता है अब चीनी मैंने बादम मिला यह तो इससे अच्छी से मेल्ट होने दूंगे आप देखे हमारी चीनी भी मेल्ट हो चुक है इससे हमने रूम टेंपरेचर मा आने के लिए छोड़ दिया है और हमारा बादम मिलके शेक जो है यह रूम टेंपरेचर मा आ चुक है और जैसे मैंने आपको कहता है यह ठंदा-ठंदा पीने में बहौट टेससी लगता है तो इसके बादम में डालके फ्रीज में डाल दूंगे कम से खम चार पाँज घंटे हम इस वो फ्रीज में रख देंगे मैंने ये सारा बादाम मिल्कशेक बॉल में डाल दिया है इससे मैं चार-पास घंटे के लिए फ्रीज में रख दूँगे अब ये देखे मैंने फ्रीज में रख दिया था आप देखते हैं हमारा मिल्कशेक कैसा बना है consonancy देखे बहुत बढ़िया बनिया बहुत ज़्यादा गाड़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं तो आएए सर्फ करते हैं आपने बादा मिलके से कई बार बनाया होगा इस बार मेरी style से बना कर देखिए आपका बादा मिलके से कैसा बना प्लीज मुझे कमेंड बॉक्स मा लिकर जरूर बताएं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और स्चेयर कर दीजे और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजे तो लिजे बादा मिलके से एक पर तैयर हो गया और इसमें गार्निश करते थे ड्राइफ रूर्स से अगर आप इसमें ड्राइफ रूर्स कुछ और एड करना चाहें तो आप और भी एड कर सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नहीं वीडियो में एक नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइबाए आयर्य एक प्रीशिएट यह टाइम ठैक्स पर बॉचिंग